हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। और अभी अच्छा बताऊं, मैं आप लोगों को गुड इवनिंग कह रही हूँ तो वहां से कह रहे हैं कि गुड इवनिंग। तो अभी ना शाम का टाइम है, मैं ना अपने बाल वाल काटने जा रही थी, फिर मैंने सोचा चलो पहले व्लॉग स्टार्ट कर लेती हूँ, बाद में तैयार होंगी। पता है क्यों? क्योंकि मेरे घर की आप हालत देखो, ये कुछ हालत, और अभी इस साइड भी है, क्योंकि आज है ना इतना गंदा कर रखा है ना आरू मोलू ने घर को, देखो। और ये ऐसा नहीं कि बहुत देर पहले किया, ये कपड़े तो मैंने अभी लाके डाले हैं ऊपर से, और ये कुछ है ना मेरे लिए जय कुछ लेकर आए हैं सामान, आप लोगों को इत्मीनान से दिखाऊंगी। और ये देखो, ये मोलू यहाँ पे दूध रोटी खा के गया है। और है ना आज मुझे किसी ने गिफ्ट भेजा है, तो वो गिफ्ट हम लोगों ने अभी यहाँ से है ना उसकी ओपनिंग की थी गिफ्ट की, तो ये रखा है। ये सब अभी साफ करना है मुझे, और बहुत सारा काम मेरा पेंडिंग पड़ा हुआ है। सो और वो देखिए, नहीं कहाँ गया, वो रहा जिसने मुझे वो भेजा है ना, मैं उसे जानती भी नहीं हूँ, और उसने मुझे वो कितना अच्छा गिफ्ट भेजा है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी यादें जुड़ी हैं उसके साथ। तो मैंने सोचा भी नहीं था कि कोई ऐसा कर सकता है। और यहाँ पर लाइट हमारी ख़राब हो चुकी, इसलिए हम अंदर चलते हैं। वो अपनी चिल्लर गिनने में लगे हुए हैं, one two three four five, five पर आकर हमारा आंकड़ा है ना वो रुक जाता है। तो चलिए मैं करती हूँ पहले घर को साफ, कोई अगर आ जाएगा तो क्या कहेगा बच्चों के साथ। तो ये देखिए, ये हमारे पति देव। आज तो ना घर में बस शाम के टाइम पे मुझे क्लीनिंग करनी है, क्योंकि मेरे घर की ना पूरी हालत ही ख़राब कर रखी है। लेकिन मेरा फ़ोन है ना वो डिस्चार्ज हो जाता है, उसकी बैटरी हो जाती है लो, क्योंकि अभी अभी मैंने अपने चैनल यानी जो मेरा तीसरा चैनल है ना इंडियन मिनी फूड रसोई, उस पर मैंने अभी आ, मुश्किल से 15-20 मिनट पहले ही मैंने अपनी वीडियो अपलोड की है। सो प्लीज़ आप लोग उस चैनल को देखना, बहुत ही इंटरेस्टिंग उसमें ना आप लोगों को जो रेसिपी मैं बनाती हूँ ना उसमें वो देखने मिलेगी। रेसिपी नहीं यानी आप उसको देखना, उसके बाद आप कहोगे कि वाह दी अमेजिंग, हमारी बचपन की यादें, हमारा जो कहते हैं ना प्रकृति, नेचर, एनिमल्स, वो सारी चीज़ें आपको उसके अंदर कॉम्बिनेशन दिखेगा। क्योंकि आजकल की दुनिया में है ना लोग इन, इन चीज़ों को भूल ही गए हैं कि भाई नेचर भी कोई चीज़ है और हरियाली भी कोई चीज़ है, एनिमल्स से भी प्यार करना चाहिए, ये सारी चीज़ें ना लोग भूल गए हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने अपने उस चैनल में दिखाई हैं कि अपने काम के साथ साथ एनिमल्स को भी प्यार करना है, नेचर को भी प्यार करना है, क्योंकि ये हमारी लाइफ का एक बहुत ही अहम हिस्सा है। सो प्लीज़ प्लीज़ मेरे उस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत है। और पता है गाइज, उस उन उस चैनल की वीडियो को बनाने के लिए मुझे पूरा एक दिन लगता है। मैं खेतों के बीच में बैठ कर वीडियो बनाती हूँ, और इस बार है ना अपनी वीडियो में मैं सब कुछ शेयर करूँगी कि मैं कैसे बैठती हूँ, कैसे वीडियो बनाती हूँ खेतों में। क्या आप लोग देखना चाहोगे मुझे कमेंट करके बताना कि इस तरह से भी अगर आप देखना चाहोगे तो मैं ज़रूर बताऊंगी कि किस तरह से वहाँ पे सारी चीज़ों को मैनेज करके फिर मैं वीडियो बनाती हूँ, सिर्फ आप लोगों के इंटरटेनमेंट के लिए और आप लोगों को कुछ है ना कहते हैं मोरल देने के लिए कि भाई नेचर को प्यार करिए, क्योंकि मैं नेचर लवर हूँ और इसी वजह से मैंने उस चैनल को ओपन किया है। और आज मैंने उस पर अपनी वीडियो डाली है, तो बहुत अच्छी वीडियो है, एक मिनट मैं आपको दिखाती हूँ।
यस तो देखिए, ये रहा मेरा चैनल, ये रहा। आप लोग ज़रूर वॉच करिएगा, ये मेरे ही हाथ हैं। तो ये है मेरी वीडियो जो कि मेरे उस चैनल पे अपलोड हो चुकी है। तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोग उस चैनल को ऐसे ही प्यार देना जैसे कि इस चैनल को दे रहे हैं। मैं तो कहती हूँ इससे भी ज़्यादा देना, क्योंकि कहते हैं ना कि खाने पीने के साथ साथ है ना जो जानवर होते हैं उन्हें भी प्यार करना चाहिए, जो नेचर होती है उन्हें भी प्यार करना चाहिए। तो मेरे उस चैनल का मोरल जो है ना वो यही है, बस समझना आना चाहिए। तो ये था, आप लोग फटाफट से जाके देख लीजिए, रियल इंडियन मिनी फ़ूड रसोई मेरे चैनल का नाम है और वीडियो आ चुकी है, ये रही वीडियो, है ना। तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। और देखिए जय यहाँ पर मेरे लिए कुछ लेकर आए, क्या लाए हैं जय दिखाओ तो। अभी दिखा रहे थे ना वो डॉग, कैसे दिखा रहे थे, अभी मुझे जय बता रहे थे, अभी पूछती हूँ देखो। तो देखो उन्होंने ना पैकिंग में से निकाल लिया, क्या लेकर आए हो जय?
ये लोमड़ी। ओ
आओ बाहर भौंक रहे हैं, ओ, ओ।
ये डॉग बाउ बाउ बाउ। बाउ बाउ।
और ये काऊ काऊ।
ये गाय। घोड़ा नहीं आता मुझे।
यार बैठी है, घोड़ा ही, ही करता ही।
ये भैंस।
भैंस कैसे करती है? मुझे नहीं पता भैंस कैसे करती है।
ये भेड़ भेड़ है भेड़।
भेड़ है, इसकी आवाज़ नहीं पता।
भेड़ नहीं पता कैसे निकलती है।
बड़े पैकेट में रख देना, सब खराब हो जाएँगे। तो ये आज आगरा गए थे ना, तो वहाँ से मेरे तीसरे वाले चैनल के लिए सारी चीज़ें लेकर आए हैं जो कि मुझे ज़रूरत है। तो मैंने कहा था कि ढूंढ के लाना, कहीं से भी लाना, तो पता नहीं कहाँ कहाँ से बेचारे ढूंढ के लाए हैं आज। और इसी वजह से मेरा पूरा घर है ना अभी फैला पड़ा है, क्योंकि है ना यहाँ पर देखो ये हेलमेट और ये गिफ्ट अभी ओपन किया था ना, वो सब पड़ा है। मोलू यहाँ दूध रोटी खा के गया तो देखो सोफे की हालत, ये पूरा मुझे अभी अच्छे से साफ करना पड़ेगा। तो ये सारी चीजें रखी है। आरू को ना बड़ा शौक हो रहा है, मैं ये ले लूँ, मैं वो ले लूँ। तो मैंने आरू को बोला कि इसमें से कुछ भी मत ले, हम जब वीडियो बनाएँगे ना तो एक वीडियो तू बनाना। मैं आरू को ना, जो आरू ने थोड़ी बहुत जो कुकिंग आती है ना आरू को, तो आरू करेगी कुकिंग, है ना आरू, है ना। मैं आरू से एक वीडियो में कुकिंग करवाऊंगी तो उसका भी मन रह जाएगा। और अभी दूसरा गिफ्ट ओपन हो रहा है और देखिए मेरा भेस कैसा हो रहा है। सुबह मैंने बाल धोए थे आज और अभी तक मैंने कंघी नहीं की है अपने बालों में। तो चलिए अब मैं अपने घर के कामों में लगती हूँ, क्योंकि बहुत सारा काम पेंडिंग पड़ा हुआ। तो सबसे पहले मैं कर रही हूँ कपड़ों को घड़ी और उसके बाद करूँगी सारा काम, क्योंकि है ना घर पूरा फैला हुआ पड़ा है, यानी आपको कैमरे में उतना गंदा नहीं दिख रहा, लेकिन मुझे रियल में वो बहुत ज़्यादा गंदा लग रहा था देखने में। और अचानक से अगर कोई घर में आ जाए तो फिर मेरी ही इंसल्ट होगी, इसलिए भैया पहले काम कर लें। और हर लेडीज़ को ना ये करना ही चाहिए कि भैया अपने घर अगर बिखरा है ना तो उसको फटाफट से जितनी जल्दी हो सके समेट लें। और जिनका घर मेरी तरह छोटा है ना तो उनको तो ये काम करने ही पड़ते हैं। और हाँ, एक बात और कहना चाहूँगी कि मैं ना हमारे वहाँ पर कपड़ों को घड़ी करना ही कहा जाता है, क्योंकि है ना मैं काफ़ी बार जब कपड़े घड़ी करना कहती हूँ ना तो मुझे कमेंट आते हैं कि आप प्रॉपर वे में बोला करो, अच्छा नहीं लगता। तो उसमें क्या है कि हमारे देखो मायके में भी घड़ी करना ही कहा जाता था, ससुराल में भी यही कहा जाता था। तो इंसान जैसा देखता है, जैसा सुनता है, वो वैसा ही सीखता है। तो मेरे आसपास जो चीज़ है, मैं उसी तरह से करती हूँ। और तह लगाना या फोल्ड करना तो फोल्ड करना तो इंग्लिश हो गया और तह लगाना हमारे वहाँ नहीं बोला जाता। मैंने काफ़ी यूट्यूबर्स को सुना है, वो कपड़ों को तह लगा के रखते हैं तो मैं, मुझे वो अजीब लगता था कि भाई तह लगाना ये क्या होता है। तो हर हर जगह की अलग अलग बोली भाषा होती है तो आप लोग प्लीज़ बोली भाषा के ऊपर कोई भी है ना कमेंट इस तरह से नेगेटिव मत किया करो, क्योंकि हर जगह की अलग भाषा होती है, अलग शब्दों का उच्चारण होता है। तो ऐसा नहीं है कि जो आप कहते हैं वही मैं कहूँ या जो मैं कहती हूँ वो आप कहें। तो बस ये एक छोटी सी बात थी जो कि मुझे कहना था। और देखिए साथ साथ मैंने सारे कपड़े है ना व्यवस्थित तरीके से घड़ी करके और अब उनकी जगह पर रख दिए। और जैसे ही सारा सामान हम समेटने लगते हैं ना तो घर वापस से कितने अच्छा लगने लगता है, एकदम प्रॉपर वे में आ जाता है। कहीं कोई चीज़ फैली नहीं है, सारी चीज़ें अपनी जगह व्यवस्थित बिल्कुल। तो मेरी ये आदत बहुत ज़्यादा है और कहीं ना कहीं मुझे ये आदत है ना बहुत ज़्यादा परेशान भी करे रहती है, क्योंकि मैं थक भी जाती हूँ, परेशान भी हो जाती हूँ। मन नहीं करता लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि नहीं यार कर दूँ, नहीं तो घर मेरा गंदा लगेगा। और आरू मोलू की तो आज ऐसी आदत है ना कि सारे दिन चीज़ों को बिखेरते ही रहते हैं, कभी यहाँ फेंकना कभी वहाँ फेंकना। और मोलू की ऐसी आदत है ना, वो दिन में चार से पाँच जोड़ी जूते चेंज करता है, कभी ये वाले पहनने फिर थोड़ी देर में उतार के फेंक देगा, अब ये नहीं पहनना, अब चप्पल पहननी है, फिर चप्पल नहीं पहननी, अब थोड़ी देर बाद सैंडल पहनना है। तो वो सारे दिन ना स्लीपर सैंडल जूते पूरे घर में बिखेरता है। तो मैं अपनी फ्रेंड से बातें भी करती जा रही हूँ और पहले है ना सारी चीज़ों को समेट रही हूँ ताकि जो चीज़ें फैली पड़ी है ना वो सारी साफ़ हो जाए और घर मेरा साफ साफ़ सुथरा लगे। और यहाँ पर ना उसके बाद अब मैं ना यानी चीज़ों को पहले समेटूंगी, फिर उस साइड का सोफ़ा तो मैंने क्लीन कर दिया, अब इस साइड के सोफ़े की बारी है, क्योंकि उसने अभी दूध रोटी खाई थी ना तो सब उसने गंदा कर दिया था। तो ऐसा तो नहीं है कि मैं कवर चेंज करूँगी, लेकिन हाँ झटकने के बाद ना कवर की साइड को मैं चेंज कर देती हूँ, ऊपर वाला नीचे, नीचे वाला ऊपर, मैं ऐसा कर देती हूँ कई बार। और जब मुझे लगेगा ना कि हाँ भैया अब ये धोने लायक हो गए हैं तो फिर मैं इनको धो देती हूँ। और जब से लाई हूँ ना तब से एक बार तो मैं धो भी चुकी हूँ, क्योंकि क्रीम कलर है बहुत जल्दी गंदा हो जाता है। और जिनके घर में छोटे बच्चे होते हैं तो उनको तो पता ही होगा कि चीज़ें बहुत ही ज़्यादा गंदी हो जाती हैं, क्योंकि हम हम बड़े हैं तो हम चीज़ों को ना संभाल कर यूज़ करेंगे, पर बच्चों का काम तो ये होता है ना कि यहाँ से फेंकी वहाँ से फेंकी, कभी ये चीज़ गिराई कभी वो चीज़ गिराई। और मेरा मोलू तो बहुत ही ज़्यादा तूफ़ानी है, वो तो चीज़ों को बिगाड़ता ही रहता है। और यहाँ पे जो टेबल जो टेबल रनर था ना वो भी मेरा गंदा हो गया था, तो उसको मैंने धोने के लिए निकाल दिया, सुबह धोऊंगी। और जो भी चीज़ें फैली पड़ी थी सब मैंने समेट दी। और इसके बाद है ना अब मैं यहाँ पर क्या करने जा रही हूँ, हाँ अभी चीज़ों को ही समेट रही हूँ। उसके बाद है ना फिर मैं जाऊँगी किचन में, जब ये पूरा घर साफ़ हो जाएगा। और बस तो मैंने दोनों साइड के सोफ़े भी व्यवस्थित कर दिए। अब ऐसा लग रहा है कि हाँ ये किसी रहने वाले इंसान का घर है, वरना अभी जंगल जैसा बन रहा था थोड़ी देर पहले।
तो चलिए मेरा ये सारा काम तो हो गया, अब मैं जाऊँगी सीधे किचन में और चलते हैं फिर किचन की तरफ। और टॉवल वगैरह तो वो भी मैंने दरवाजे के पीछे हैंग कर दिए और उसके बाद में आ गई किचन में। और जय आज ले ना आगरा गए थे ना, तो आगरे से ब्रोकली और बेबी कॉर्न जो होते हैं ना वो लेकर आए हैं। मुझसे फ़ोन करके पूछ रहे थे कि ले आऊँ, मैंने कहा ले आओ, क्योंकि हमारे यहाँ पर लास्ट ईयर तो मिल गया था, लेकिन इस साल है ना ये जो ब्रोकली है ना वो इस साल नहीं मिली। तो मैंने कहा कि चलो आप वहाँ से ले आओ ना, क्योंकि मुझे ना इसकी सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है और ये हाई प्रोटीन होता है और इसके अंदर है ना टेस्ट भी काफ़ी अच्छा होता है और हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छा है। तो ये मैं अब सुबह बनाऊंगी और अभी मैं दाल चावल बना रही हूँ, क्योंकि सुबह आज ना मैंने आलू की सब्ज़ी बनाई थी, आलू टमाटर की, थोड़ी अलग स्टाइल से। तो वो सब्ज़ी काफ़ी सारी मेरी रखी हुई है। दोपहर में नाश्ता बनाया था बच्चों के लिए, वो भी अभी थोड़ा सा पड़ा हुआ है। तो मैंने कहा कि दाल चावल बना लेते हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा फिर खाना हम लोग खा ही नहीं पाते। तो मैंने दाल चावल बना ली है यहाँ पे, यानी दाल मेरी बन गई है, तड़का लगाना है दाल में। और उसके बाद मैंने यहाँ पे चावल रख दिए हैं बनने के लिए, तो चावल भी बन जाएंगे साथ ही साथ। तो बस ये सारे काम कर लूँगी। दाल भी बॉयल हो चुकी है, तो मैं चेक कर रही हूँ कि दाल अच्छे से बॉयल हुई है नहीं। तो चलिए दाल में अब लगाते हैं तड़का। और तड़के के लिए ना मैं हरी मिर्च, प्याज, टमाटर, ये तीन चीज़ का यूज़ करती हूँ। दाल के अंदर है ना अदरक लहसुन मैं कभी-कभी डालती हूँ, रेगुलर नहीं डालती, क्योंकि जय को इतना ज़्यादा अदरक लहसुन है ना दाल में पसंद नहीं है। दाल है ना वो थोड़ी सी सिंपल तरीके से हो ना वो ज़्यादा अच्छी लगती है। तड़का तो मैं लगाती हूँ, लेकिन फिर भी सिंपल तरीके का। तो बस आज है ना प्याज, प्याज और हरी मिर्च और टमाटर और बाकी जो हमारे बेसिक मसाले होते हैं उनसे लगेगा दाल में तड़का। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से भून लिया, प्याज टमाटर, और इसमें मैंने डाला है दाल का मसाला और थोड़ी सी लाल मिर्च, क्योंकि मैंने बॉईल करते समय दाल में ना मिर्च नहीं डाली थी। तो बस यहाँ पे दाल मेरी अच्छे से है ना, यानी तड़का लगा दिया दाल में, थोड़ी देर के लिए एक उबाल आने दूंगी और दाल हो जाएगी मेरी रेडी। और ये जो सब्जी की रेसिपी है ना ये मैंने सुबह बनाई थी, तो मैंने सोचा कि चलो मैं रेसिपी तो आप लोगों के साथ में शेयर कर ही देती हूँ। तो यहाँ पर ना मैंने ये लिए हैं आलू, तो ये आलू हल्के से मैंने उबाले थे, थर्टी परसेंट के करीबन मान लीजिए तीस परसेंट के करीबन उबाल लिए थे। और उसके बाद मैंने इनको कर लिया तेल में फ्राई। और जब भी ये सब्ज़ी मैं बनाती हूँ ना तो मैं लोहे की कढ़ाई का यूज़ करती हूँ, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में ना मुझे इस सब्ज़ी में बहुत ज़्यादा टेस्ट आता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दिया है जीरा, और जीरा हो जाएगा तो उसके बाद मैंने डाल दी थोड़ी सी कलौंजी। तो आलू की सब्ज़ी में ना मैं कलौंजी हमेशा डालती हूँ। साथ में मैंने डाल दी है प्याज, और इन सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेना है, यानी प्याज को अच्छे से पका लेना है। उसके बाद हम डालेंगे अपने बेसिक मसाले, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। तो ये तीनों मसाले डाल के थोड़ा सा पानी डाल के इस मसाले को अच्छे से भून लूँगी जब तक कि इसमें से तेल सेपरेट ना हो जाए। और थोड़ी सी मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है, इससे सब्जी में ना कलर बहुत अच्छा आता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट टाइप की है ना सब्जी लगती है देखने में।
तो जब मसाला अच्छे से पक गया, उसके बाद यहाँ पर मैं डाल दूँगी, जो कि है ना मैंने टमाटर काट के रखे थे दो छोटे छोटे से, यानी छोटे टमाटर हैं लेकिन छोटे ही काटे हैं मैंने, बिल्कुल बारीक काटे हैं। उसके बाद जो आलू मैंने फ्राई करके रखे थे ना, वो डाल दूँगी और उसके बाद डाल दूँगी मैं पानी। और अगर है ना आप चाहें तो आलूओं को फोड़ भी सकते हैं, नहीं फोड़ना चाहें तो साबुत भी रहने दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने काफ़ी सारा पानी डाला है क्योंकि मुझे पतली सब्ज़ी चाहिए, इसकी ग्रेवी मुझे बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखनी है। लास्ट में मैंने डाल दिया है नमक। तो ये मेरी आदत है, काफ़ी लोग मुझे पूछते हैं कि दी आप लास्ट में नमक क्यों डालते हो, तो ये मेरी आदत बन चुकी है कि मैं सब्ज़ी में हमेशा लास्ट में ही नमक डालती हूँ। तो देखिए आलू अच्छे से पक चुके हैं, बिल्कुल बढ़िया सब्ज़ी बन के हो चुकी है रेडी। लास्ट में डालेंगे गरम मसाला और थोड़ी सी कसूरी मेथी, और हरे धनिया ख़त्म हो गए थे इसलिए मैंने नहीं डाले, शाम को दाल में भी नहीं डाले थे। तो बस कसूरी मेथी डाल दी है यहाँ पे और ये मेरी सब्ज़ी बन के होती है रेडी। तो बस आज का ये जो खाना पीना था ना, सुबह से लेके शाम तक का यही था, सिंपल सा खाना पीना था आज हमारा। तो खाना तो बना दिया क्योंकि दाल चावल ही बनानी थी और सुबह बनाई थी सब्जी, तो वो सब्जी भी काफ़ी रखी है क्योंकि सुबह चले गए थे जी आगरा, यानी स्कूल गए, स्कूल से फिर आगरा चले गए और मैंने अपना मुँह भी नहीं धोया। मुझे बड़ा आलस लगता है, लगता है कि क्या अब मैं व्लॉग बनाने के लिए अपने आप को डेकोर डेकोर नहीं तैयार करूँ। तो देखो ये रूम मैंने कितना अच्छे से साफ किया है ना अभी जस्ट, और ये टेबल फिर टेढ़ा कर दिया मेरे बच्चे। और वहाँ पे आरू की स्लीपर रखी है वो उतार के गई। तो देखो यहाँ से दिखाती हूँ, अभी पूरा रूम मैंने अच्छे से साफ किया और अभी आ रही हूँ मशीन में मेरे कपड़े धुल रहे हैं क्योंकि सुबह ना क्या होता है हमारे वहाँ पर ना लाइट बहुत जल्दी चली जाती है सुबह, कितने बजे, साढ़े सात आठ बजे तो लाइट चली जाती है। तो फिर है ना मेरे कपड़े आधे धुल पाते हैं आधे रह जाते हैं। और ये ना अभी कपड़े इसमें धो रही हूँ, अभी धुल चुके हैं, अब ड्रायर में डालने हैं। तो पहले तो उनको खंगाल लूंगी। मैं क्या करती हूँ कि इसके अंदर अभी पानी भर लूंगी, सारे कपड़े उसमें से निकाल लूंगी, दो बार पानी इसके अंदर करके अच्छे से धो के वापस है ना ड्रायर में डाल दूंगी तो सूख जाएंगे। तो ये मुझे बाथरूम में नहीं बैठना पड़ेगा। और पूरा रूम साफ किया, किचन में काम तो हो गया मेरा। तो जैसे ही वो रूम साफ किया ना, देखो मेरे बेड की क्या हालत करके गया है। ये अकेला मोलू है, मोलू के काम है ये, देखो क्या करके गया है। एक काम करके फ्री होती हूँ तब तक दूसरा काम। चलो मैं उसको समेट दूँ क्योंकि सोएंगे रात को और फिर कुछ ना कुछ अगर रह गया ना तो वो फिर चुभेगा। और जय की ऐसी आदत है कि अगर कुछ भी चुभा बेड पे फिर चिल्लाना शुरू, ये क्या किया, ये क्यों किया, किसने किया, फिर बच्चों को डांट पड़ती है। तो भैया मेरे बच्चों को डांट पड़े उससे पहले मैं अपना सारा सामान समेट दूँ। तो बस अभी मैं ना बेड को साफ कर दूँ। देखिए कित किस तरह से प्लेग्राउंड बना रखा है मेरे बेड को। और सामने देखिए ये जो जिन्होंने मुझे गिफ्ट भेजा, कितना प्यारा गिफ्ट भेजा है। अभी मैंने आपको नज़दीक से नहीं दिखाया, नेक्स्ट वीडियो में दिखा दूँगी कि ये कितना प्यारा गिफ्ट उन्होंने इमेज किया और किस तरह से मेरी वीडियो में से मेरा फ़ोटो निकाला, उसको फ्रेम करवा के मुझे उन्होंने गिफ्ट किया। सो मैं अपनी वीडियो में दिल से उनसे thanks कहना चाहूँगी कि आपने मुझे इतना प्यार दिया जिसके शायद मैं लायक भी नहीं थी। तो मुझे बहुत अच्छा लगा। जय का और मेरा फ़ोटो है ये करवा चौथ का।
तो हमारी ज़िंदगी भर की याद है, जैसे कि आपने एक फ्रेम में एक फ्रेम के रूप में यानी एक तोहफे के रूप में हमें ये यादें हमारी दी हैं। So thank you thank you so much. I think उनका नाम मुझे ध्यान नहीं आ रहा, सूरज नाम था या क्या नाम था जिन्होंने भेजा है, मुझे उनका नाम ध्यान नहीं आ रहा है। सो मैं फिर से आपसे थैंक्स कहना चाहती हूँ। और इस व्लॉग को भी मैं यहीं पर एंड करूँगी और इससे, इसके बाद का जो व्लॉग है ना, वो आपको आज दोपहर में ही देखने को मिलेगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो रही थी और जो बातें मुझे आज व्लॉग में बतानी है ना, वो आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी कमेंट आ रहे हैं मेरे तीसरे वाले चैनल के लिए, तो वो सब बातें आपको जानना ज़रूरी है। तो आज है ना, आप तीन से चार बजे के बीच में देखना, मेरा एक और व्लॉग आएगा दस दस से बारह मिनट का, तो उसे आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो चलिए इस व्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं, कल मिलते हैं, बाय बाय।